सो गाइस, इस वीडियो में हम लोग PMEGP के लोन प्रोसेस को लाइव देखने वाले हैं। प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन योजना एक ऐसी योजना है जिसके तहत आप लोग घर बैठे बैठे 50 लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो, वही 35% की सब्सिडी पर। मतलब कि आप लोगों ने यहाँ पर अगर 10 लाख का लोन अभी लिया है तो आप लोगों को 3.5 लाख रुपए उस लोन के ऊपर सब्सिडी मिल जाएगी, 3.5 लाख रुपए आपके माफ हो जाएंगे। अब आज मैं आप सभी लोग को इसे कंप्लीट प्रोसेस के बारे में बताऊंगा, मतलब कि कैसे यहाँ पर आप लोगों को लोन के लिए अप्लाई करना है, कैसे फॉर्म को फिल करना है, कितने दिनों में जो पैसा रहेगा वो आप लोग के बैंक में आएगा, क्या यहाँ पर आप लोगों को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चाहिए, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स आप लोग के पास होने चाहिए, कैसे आप लोगों को अप्लाई करना है, हर एक चीज़ इस लोन के बारे में डिटेल लाइव समझने वाले हैं। आप लोग के सामने लाइव मैं लोन लेकर दिखाने वाला हूँ। तो अगर आप लोग PMEGP loan के अंदर अप्लाई करना चाहते हो, उसके बारे में जानकारी लेना चाहते हो, तो बस इस वीडियो को एंड तक वॉच करना है। इस वीडियो के बाद किसी और वीडियो को देखने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। वीडियो पसंद आती है आपको तो वीडियो को मेक श्योर लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So let's start the video. So guys, आप सभी लोग को गूगल पर आना है, आने के बाद यहाँ पर सर्च करना है PMEGP loan. जैसे गाइस आप लोग PMEGP loan search करते हो, आप लोग के सामने सबसे टॉप पर जो ये वेबसाइट आएगी, आप लोग को इसको ओपन कर लेना है। मैं इसकी डायरेक्ट लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स से प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप लोग लिंक से भी यहाँ पर आ सकते हो। जैसे गाइस आप लोग क्लिक कर दो, क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने ये वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जाएगी। ये PMEGP की ऑफिशियल वेबसाइट है। देखो यहाँ पर ऊपर लिखा हुआ है prime minister employment generation programme, इसका फुल फॉर्म यही है, prime minister employment generation programme. आप लोग यहाँ पर आओगे, आने के बाद आप लोग के सामने ये इंटरफेस यहाँ पर आता है। आप लोग को साइड में हेल्प डेस्क नंबर आ रहा है, कोई दिक्कत है तो आप लोग इनसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हो। इस पर क्लिक करने के बाद इनका नंबर आएगा, आप लोग इनसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो यार अब हम लोग लोन के प्रोसेस को देखते हैं, देखते हैं कि भाई यहाँ पर कैसे आपको लोन मिलेगा, क्या क्राइटेरिया है एंड यहाँ पर जो फॉर्म आता है उसको कैसे फिल करना है, कैसे अप्लाई करना है, लोन कैसे बैंक में आएगा। अब देखो यहाँ पर आप लोग आओगे, आने के बाद जो नीचे यहाँ पर एक ऑप्शन आपको दिख रहा है ना अप्लाई का, अप्लाई फॉर न्यू यूनिट, यहीं पर एक अप्लाई का ऑप्शन आप लोगों को दिखेगा। आप लोगों को इसके अप्लाई के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोग के सामने ये इंटरफेस यहाँ पर आता है। अब देखो यहाँ पर आप लोग के सामने ये फॉर्म ओपन होकर आएगा। इस फॉर्म की डायरेक्ट लिंक भी मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन से प्रोवाइड कर दूंगा, तो लिंक पर क्लिक करने के बाद डायरेक्ट फॉर्म पर भी गाइस आप लोग आ सकते हो, वरना ये प्रोसेस को फॉलो करो, फॉर्म पर आप लोग आ जाओगे। अब आने के बाद यहाँ पर क्या है कि भाई यहाँ पर कुछ डिटेल्स को आप लोग को फिल करना है। इन डिटेल्स को फिल करने के बाद आप लोग का जो अप्लीकेशन प्रोसेस रहता है वो आगे बढ़ता है। आप लोग का आईडी पासवर्ड यहाँ पे क्रिएट होता है एंड आप लोग का एप्लीकेंट जो आप लोग का डेटा रहता है वो यहाँ पर इनके पास सेव हो जाता है। उसके बाद आप लोग की यहाँ पे लिमिट दी जाती है, आप लोगों को जो लोन दिया जाता है वो लोन प्रोवाइड किया जाता है आपको। ये चीज़ यहाँ पर रहती है। अब इसके लिए फॉर्म को फिल करना है, फॉर्म में कुछ डिटेल्स को आप लोग को फिल करना पड़ता है, लेकिन उससे पहले हम लोग को ये समझना है कि यहाँ पर कितने का लोन मिलेगा, क्या क्या डिटेल्स है लोन की, हम लोग पहले इसको यहाँ पे समझते हैं। अब यार सबसे पहले चीज़ की यहाँ पर आप लोग को कितने अमाउंट का लोन, मतलब कि कितने रुपए का लोन यहाँ पर आप लोग को मिल सकता है, कितने रुपए तक का लोन आप लोग यहाँ से ले सकते हो। तो मान लीजिए कहीं से आप लोग अपना बिजनेस करने जा रहे हो एंड आप कुछ मैन्युफैक्चर कर रहे हो, मतलब कि कुछ बना रहे हो, आपका जो बिजनेस है वो कुछ बनाने का ही, कोई भी प्रोडक्ट आप लोग मैन्युफैक्चर कर रहे हो, तो आप सभी लोग को यहाँ से 50 लाख रुपए तक का लोन मिल सकता है। एंड अगर आप लोग कोई सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हो तो आप सभी लोग को 20 लाख रुपए तक का मैक्सिमम लोन यहाँ पर मिलेगा। तो ये लोन की लिमिट है जो यहाँ पे क्लियरली मेंशन भी किया हुआ है, आप लोग यहाँ पे रीड कर सकते हो, इसको देख सकते हो।
और इसके बाद जो सबसे मेन चीज़ आती है सब्सिडी की, देखो यहाँ पर लोन लेने का सबसे बड़ा बेनिफिट सब्सिडी ही है। अब बहुत सारे लोगों को डाउट रहता है कि सब्सिडी किसको मिलेगी, कितनी मिलेगी, हमको मिलेगी कि नहीं मिलेगी। ऐसे सब्सिडी हर किसी को नहीं मिलती, तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा है तो कैटेगरीज के हिसाब से सब्सिडी डिवाइड करी गई है कि यहाँ पर सब्सिडी लगभग सभी को मिलती है, पर जो परसेंटेज है सब्सिडी का ना वो अलग अलग है। जैसे कि अगर आप लोग अर्बन एरियाज में रहते हो, मतलब कि शहर में रहते हो एंड आप लोग जनरल कैटेगरी में आते हो, तो आप सभी लोग को पंद्रह परसेंट सब्सिडी यहाँ पर मिलेगी। एंड अगर आप लोग S C, S T, O B C, minorities या फिर आप लोग ट्रांसजेंडर या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड हो आप लोग, तो आप सभी लोग को 25% सब्सिडी यहाँ पर मिलती है। आपका इस अगर बाई चांस आप लोग रूरल में रहते हो, ठीक है, मतलब कि आप लोग गांव में रहते हो, तो आप सभी लोग को जो जनरल कैटेगरी में आते हैं उनको 25% की सब्सिडी यहाँ पर मिलेगी। एंड जो S C, S T, O B C या फिर अदर माइनॉरिटीज़ में जो आते हैं यहाँ पर, उनको 35% तक की सब्सिडी यहाँ पर मिलेगी, 35% की सब्सिडी यहाँ पर मिलने वाली है। तो मतलब कि जनरल वालों को यहाँ पे जो है सब्सिडी थोड़ी कम मिल रही है, बाकी जो O B C, S C, S T वाले आ रहे हैं और जो रूरल में रहते हैं उनको तो सबसे ज़्यादा सब्सिडी यहाँ पर मिल रही है। पैंतीस परसेंट सब्सिडी जो मिल रही है वो एस सी, एस टी मतलब कि जो अदर बैकवर्ड क्लासेस में आते हैं, S C, S T, minorities जो हैं, इनको सिर्फ यहाँ पर थर्टी फाइव परसेंट की जो सब्सिडी है मिल रही है और जनरल वालों को रूरल में ट्वेंटी फाइव परसेंट की मिल रही है। अब यहाँ पर बात करें कि भाई यहाँ पर अपना खुद का पैसा कितना लगाना पड़ेगा, क्योंकि देखो यहाँ पर आपको सब्सिडी मिल रही है, लोन मिल रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको खुद का पैसा कुछ नहीं लगाना। आपने बिजनेस करना चालू, लोन के लिए अप्लाई किया, बिजनेस करना है आपको, बट अपना रुपया नहीं लगा रहे, तो इसके लिए भी एक अलग यहाँ पर क्राइटेरिया फिक्स किया गया है। जैसे कि अगर आप लोग जनरल कैटेगरी में हो तो आप सभी लोगों को मिनिमम टेन परसेंट खुद का कंट्रीब्यूशन आप लोगों का होना चाहिए आपके प्रोजेक्ट में। और अगर आप लोग आते हो स्पेशल में, जैसे कि S C, S T, O B C, minorities या फिर transgender, ex serviceman, physically handicapped हो आप लोग, या फिर कहीं आप लोग हिल या फिर बॉर्डर वगैरह साइड में रहते हो, तो आप सभी लोग को पाँच परसेंट, मतलब पाँच परसेंट आपकी खुद की कैपिटल होनी चाहिए, आपके आपकी खुद की इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए, खुद का कॉन्ट्रीब्यूशन होना चाहिए आपके बिजनेस में जो आप लोग करने जा रहे हो ये लोन लेकर, ठीक है। तो ये चीज़ भी यहाँ मेंशन करी गई है। तो क्लियरली मतलब जो मेन चीज़ें थी मैंने आप लोग को बता दी, बाकी अगर कोई भी डाउट है तो यहाँ पर आप लोग आगे देख सकते हो। मिनिमम एज आपकी अठारह होनी चाहिए, अठारह के हो तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। तो अप्लाई करने के लिए करना है जो ऑनलाइन एप्लीकेशन आ रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये फॉर्म आएगा। अब यार यहाँ पर आप सभी लोगों को कुछ डिटेल्स को फिल करना है, जैसे कि आप लोग का नेम, आधार कार्ड नंबर, बाकी जो कुछ पर्सनल डिटेल्स रहती हैं आप सभी लोगों को उसको यहाँ पे फिल करना है। अब आप लोग को एक बात का हमेशा ध्यान रख, अब गाइस यहाँ पर आप सभी लोग को जो अपनी डिटेल्स रहती हैं अपनी डिटेल्स को फिल करना है। अगर आप लोग लोन के लिए अप्लाई करने जा रहे हो तो आप सभी लोग को अपनी कुछ ना कुछ डिटेल्स को तो यहाँ पे फिल करना पड़। सो गाइस यहाँ पर आप लोग को इस फॉर्म में खुद की डिटेल्स को फिल करना पड़ता है, कुछ पर्सनल डिटेल्स रहती हैं जो आप लोग को यहाँ पे फिल करना है। आप लोग कोई भी टेंशन नहीं लेनी, जो भी डिटेल्स आप लोग रहेंगे बिल्कुल सेफ रहेंगे, क्योंकि गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर सब कुछ आप लोग अपलोड कर रहे हो। तो बहुत सारी जो लोन की एप्लीकेशन रहती है आपको डेटा सेल करती हैं, आपको जो आप नंबर प्रोवाइड करो ये सब, तो आपका नंबर इधर उधर हो जाता है, फिर आपको कॉल्स आती है कि लोन चाहिए, ये चाहिए, वो चाहिए, बट यहाँ पर ऐसा कुछ नहीं है, आप लोग सेफली यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। इसके लिए आप लोग को सबसे पहले तो यहाँ पर अपना आधार नंबर देना है, जो भी आप लोग का आधार कार्ड नंबर होता है बारह डिजिट का आप लोग को उसको फिल करना है। फिल करने के बाद आप लोग को अपनी एनरोलमेंट आईडी, अगर आपका इन केस गाइस अगर आप एनरोल्ड हो यहाँ पर, ठीक है, और आपका आधार कार्ड अभी तक नहीं आया तो आप लोग यहाँ पे एनरोलमेंट आईडी भी यहाँ पर दे सकते हो, अदरवाइज आपको स्किप करना है इसको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, नेम ऑफ अप्लीकेंट देना है। नेम ऑफ अप्लीकेंट मतलब कि जो अप्लाई कर रहा है उसका नेम क्या है। अगर आप लोग अपना बिजनेस करने जा रहे हो तो आप लोग को अपना नेम यहाँ पे देना है, जैसे कि मेरा नाम शुभम शुक्ला है, मैं शुभम शुक्ला यहाँ पे फिल करूंगा।
फिल करने के बाद गाइस यहाँ पर साइड में सेलेक्ट का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पे Shri S M T Kumari miss जो भी आप लोग लगाते हो आप लोग को उसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद नीचे आ रहा है स्पॉन्सरिंग एजेंसी, इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग कोई भी सेलेक्ट करना है, मैं के वी आई सी सेलेक्ट कर लेता हूँ। आप लोग को स्पॉन्सरिंग एजेंसी सेलेक्ट करना है। फिर आप लोग को स्टेट सेलेक्ट करना है कि भाई आप लोग किस स्टेट से हो, जैसे कि मैं उत्तर प्रदेश से हूँ तो मैंने उत्तर प्रदेश यहाँ पे सेलेक्ट किया। उसके बाद आप लोग को डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है कि भाई किस डिस्ट्रिक्ट से आप लोग आते हो। मैं लखनऊ से आता हूँ, मैंने लखनऊ को सिलेक्ट किया यहाँ पर। उसके बाद गाइस देखो यहाँ पर स्टेट ऑफिस आ चुका है, ठीक है, यहाँ पर है जो स्टेट ऑफिस आ चुका है। हम लोग क्या करते हैं, इसको टिक करते हैं। टिक करने के बाद आप लोग को नीचे आना है, ठीक है, यहाँ पर डिटेल्स आ चुकी है, नंबर आ चुका है, हम लोग कॉन्टैक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर। डिस्ट्रिक्ट हमारा ये है, यहाँ पर ऑफिस है इनका, ठीक है, ये नंबर आ रहा है, ईमेल आ रही है, हम लोग इससे यहाँ पर कॉन्टैक्ट करना चाहे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम लोगों ने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है लीगल टाइप, कानूनी प्रकार, इंडिविजुअल, मैंने पहले बोला था इंडिविजुअल ही आप रहने चाहिए। फिर आप लोग को सेलेक्ट करना है लिंक जेंडर अपना, आप लोग मेल हो मेल या फीमेल फीमेल, आप लोग को सेलेक्ट करना है। जैसे कि मैं मेल हूँ, मैंने मेल सेलेक्ट किया। आप लोग को जेंडर अपना सेलेक्ट करना है। उसके बाद अपनी डीओबी आप लोग को देनी है D D M M Y Y के फॉर्मेट में, तो हमने अपनी डी ओ बी को यहाँ पे एंटर कर दिया है। डी ओ बी देने के बाद गाइस यहाँ पर आपकी आयु, मतलब जो आयु रहेगी वो यहाँ पर आ जाएगी। अब जैसे गाइस आप लोग यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ को फिल करते हो, फिल करने के बाद आप लोग की एज यहाँ पर ऑटोमेटिक आ जाएगी। उसके बाद गाइस आप लोग अपनी कैटेगरी को सिलेक्ट करना है, आप एस सी एस टी में आते हो या फिर आप लोग जिसमें भी आते हो, जैसे कि हम जनरल में आते हैं, हमने जनरल को सिलेक्ट किया। अगर आप अदर बैकवर्ड क्लास में आते हो, ओबीसी में आते हो तो आपको ओबीसी सेलेक्ट करना है। शेड्यूल कास्ट में तो शेड्यूल कास्ट सेलेक्ट करना है, शेड्यूल ट्राइब माइनॉरिटी जिसमें भी आते हो आप लोग को सिलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आप लोग को सिलेक्ट करना है आप लोग की यहाँ पर। उसके बाद एक और ऑप्शन आ रहा है आप लोग के सामने स्पेशल कैटेगरी। अगर आप लोग हैंडीकैप्ड हो, फिजिकली चैलेंज हो, या फिर अगर आप लोग कहीं बॉर्डर साइड रहते हो, कोई पहाड़ी एरिया में रहते हो, तो उसके लिए भी एक अलग ऑप्शन आप लोग को दिया गया है। या फिर आप लोग एक्स सर्विस मैन हो, मतलब अभी आप लोग रिटायर्ड हो चुके हो, तो आप लोग उसको भी सेलेक्ट कर सकते हो। जैसे कि हमें हमारा ऐसा कुछ भी नहीं है तो हम लोग यहाँ पे not applicable applicable छोड़ देंगे। उसके बाद एक ऑप्शन आ रहा है क्वालिफिकेशन का, अभी क्वालिफिकेशन क्या है, कितने तक पढ़ाई करी है आपने। और जैसे कि हम ट्वेल्थ पास है, हमने ट्वेल्थ पास सेलेक्ट किया। उसके बाद आप लोग कम्युनिकेशन एड्रेस देना है, मतलब कि आप लोग कहाँ रह रहे हो, ठीक है, मतलब आप करंट टाइम पर कहाँ रहते हो। अगर आपसे कम्युनिकेट करना है, आपसे मिलना है, तो आप वो आपसे मिलने के लिए कहाँ पर आ सकते, आ सकते हैं, ठीक है। आपका कम, आपसे कम्युनिकेशन कहाँ, मतलब कहाँ पर करंट टाइम पर रह रहे हो, आपको अपना वो एड्रेस यहाँ पे देना है। एड्रेस फिल करने के बाद आप लोग अपना मोबाइल नंबर फिल करना है। आप लोग अपने दो मोबाइल नंबर यहाँ पे दे सकते हो, जो भी मोबाइल नंबर गाइस आपको देना है, आप लोग अपने मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल करो। गाइस नंबर को फिल करने के बाद गाइस यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन आ रहा है ईमेल आईडी का, आप लोग को अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पर नीचे फिल करना है, अगर आप लोग की ईमेल आईडी है तो। उसके बाद गाइस आप लोग को अपने पैन नंबर को यहाँ पे फिल करना है। देखो पैन और आधार आप लोगों को लेके बैठना है, क्योंकि देखो आधार कार्ड की डिटेल्स आप लोगों को ऊपर फिल करनी थी, जैसे कि आपने आधार कार्ड नेम फिल किया वहाँ पर, फिर आपने डीओबी फिल करी। एक बात का और ध्यान रखना है आप लोग को कि भाई ऐसा मत करना कि आप लोग आधार कार्ड से मिसमैच, मतलब कि आधार कार्ड पर डीओबी अलग है, आप लोग यहाँ पे डीओबी अलग एंटर करो, सब कुछ आधार कार्ड से एग्जैक्ट आप लोग का मैच होना चाहिए। पैन कार्ड आधार कार्ड पर डिटेल्स बिल्कुल सेम होनी चाहिए, वरना आप लोग का लोन ही रिजेक्ट कर दिया जाएगा, एप्लीकेशन प्रोसेस ही नहीं बढ़ेगा आगे। तो क्या करना है, पैन नंबर को फिल करना है, फिर जो भी पैन नंबर आप लोग का है उसको गाइस यहाँ पे फिल करो। फिल करने के बाद गाइस यहाँ पर नीचे का ऑप्शन आ रहा है यूनिट लोकेशन का, आप लोग को सेलेक्ट करना है। यूनिट लोकेशन मतलब कि आप लोग रूरल में रहते हो, अगर आप लोग गाँव में रह रहे हो तो आप लोग को रूरल सेलेक्ट करना है, और आप लोग शहर में रहते हो तो आप लोग को अर्बन सेलेक्ट करना है। उसके बाद एक ऑप्शन आ रहा है प्रपोज्ड यूनिट एड्रेस, ठीक है, आप लोगों को प्रपोज्ड यूनिट एड्रेस, यहाँ पे आप लोगों को अपना एड्रेस देना है, आप लोगों का बिजनेस कहाँ पर है आप लोगों को पता देना है, ब्लॉक देना है, जिला देना है, एंड पिन कोड क्या लग रहा है वो दे देना है। टाइप ऑफ एक्टिविटी, गतिविधि का प्रकार क्या है, आप सर्विस करते हो, ट्रेडिंग करते हो, मैन्युफैक्चरिंग करते हो। ट्रेडिंग का मतलब ये हुआ कि आप लोग कहीं से सामान उठा कर कहीं सेल कर रहे हो, जैसे किसी की अगर शॉप है, कोई सेल कर रहा है तो क्या कर रहा है, ग्रोसरी की शॉप में क्या होता है, ट्रेडिंग हो रही है, वहाँ पर ट्रेडिंग की शॉप है, कोई सामान कहीं से आ रहा है और हम उसको बेचने बीच में हमारा कुछ ना कुछ एक तरीके से मार्जिन फिक्स रहता है, वो मार्जिन में हमारा प्रॉफिट हो जाता है। ये चीज़ यहाँ पर होती है। तो अगर आप ट्रेडिंग सर्विस प्रोवाइड करते हो सर्विस, या फिर मैन्युफैक्चरिंग करते हो मैन्युफैक्चरिंग, जो भी आप लोग करते हो आप लोग को सेलेक्ट करना है। उसके बाद गाइस आप लोग को इंडस्ट्री का टाइप, आप लोग को इंडस्ट्री का टाइप सेलेक्ट करना है कि आप लोग करते क्या हो, मतलब कि आप लोग किस टाइप का काम करते हो, इस इंडस्ट्री में क्या काम करते हो। अगर आप लोग कुछ काम नहीं है इसमें से तो आप लोग हटा के सर्च कर लो, अगर आपको काम मिल जाए तो बढ़िया है, अदरवाइज आप लोग को बहुत सारे वर्क मिल जाते हैं, जो भी काम आप लोग करते हो आप लोग को उस वर्क को यहाँ पर सेलेक्ट करना है। उसके बाद आप लोग को प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन देना है कि आप लोग कर क्या रहे हो, सर्विसेज में कर क्या रहे हो, इंडस्ट्री का टाइप आप लोगों ने बता दिया, ठीक है। उसके बाद आप लोगों को बताना है डिस्क्रिप्शन, अपने इंडस्ट्री का डिस्क्रिप्शन, अपने काम का डिस्क्रिप्शन दो, क्या कर रहे हो आप लोग, काम का डिस्क्रिप्शन आप लोग को देना है, यहाँ पर कुछ दो चार लाइन में डिस्क्रिप्शन दे देना। उसके बाद गाइस यहाँ पर आप लोगों को सेलेक्ट करना है, देखो क्या ईडीपी प्रशिक्षण दिया गया है आप लोग, अगर आपने ईडीपी का प्रशिक्षण लिया है, ईडीपी एक, एक तरीके से कोर्स होता है, आपने अगर इसका प्रोग्राम मतलब इसके जो ईडीपी है ना इसकी ट्रेनिंग अगर आप लोगों ने ली हुई है तो आप लोगों को कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट्स और मिल जाते हैं, ठीक है। तो अगर आपने ईडीपी की ट्रेनिंग ली है तो आप लोगों को सेलेक्ट पर क्लिक कर यहाँ पे यस कर देना है। और एक बात का ध्यान रखना है, यहाँ पर अगर आप लोग दो लाख से ऊपर लोन लेना चाहते हो तो आप लोग को ईडीपी की ट्रेनिंग लेना जरूरी है। एक पर्टिकुलर कुछ अमाउंट है जिस अमाउंट तक का ही लोन अगर आप लोग लेना चाहते हो तो आप लोग को बिना ईडीपी ट्रेनिंग के मिल जाएगा, अदरवाइज ईडीपी ट्रेनिंग के बिना आप लोगों को लोन यहाँ पर नहीं मिलेगा। और उसके बाद नीचे आना है आप लोग को, नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको ऑर्डर इन प्रोजेक्ट की कॉस्ट आप लोग को देनी है। जैसे कि मान लीजिए ये आप लोग की, आप लोग मतलब यहाँ पे कैपिटल एक्सपेंडिचर क्या कितना आप लोग कैपिटल एक्सपेंडिचर है, मतलब कितना आप लोग का कैपिटल जो है वो खर्चा होगा। जैसे कि हम लोग यहाँ पे लिखते हैं एक लाख, ठीक है। फिर वर्किंग कैपिटल ठीक कितनी है टोटल, देखो यहाँ पे आया, हमने मान लेते हैं कि हमारा एक लाख रुपए वर्किंग कैपिटल रहेगा। अब देखो यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट रोजगार, ठीक है, रोजगार कितने का देंगे ये सब आप लोग यहाँ पे फिल करना है। सब डिटेल्स को यहाँ पे फिल करना है, कितने लोगों को रोजगार दे रहे हो ये सब आप लोग को फिल करना है। सेलेक्ट बैंक सेलेक्ट करना है अपना कि भाई किस बैंक में आप लोग का बैंक है, जैसे कि मेरा बैंक ऑफ इंडिया है, मैं बैंक ऑफ इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट करूंगा। जो भी बैंक है सेलेक्ट करो। फिर अपने बैंक का आईएफएससी कोड एंटर करो, बैंक का ब्रांच नेम, फिर शाखा, डिस्ट्रिक्ट, सब ये डिटेल्स आप लोगों को फिल करनी है। हर एक चीज़ों को फिल करने के बाद गाइस यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पे अल्टरनेटिव फाइनेंस बैंक नेम, अगर आप लोग कोई और बैंक है, ठीक है, तो आप लोग उसको भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। फिर यहाँ पे आप लोग को अगर कोई और फाइनेंसिंग बैंक है आप लोग उसको सेलेक्ट कर सकते हो, जो भी बैंक आप लोग का सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद यहाँ पे लिखना है कि वेयर कहाँ से आप लोगों ने PMEGP के बारे में सुना, अगर आपने जहाँ से सुना है आप लोग उसको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। सर्च इंजन आपने अपने यूट्यूब से सुना है तो आप लोग सर्च इंजन सेलेक्ट कर सकते हो, या फिर एडवर्टाइजमेंट वगैरह कहीं से जहाँ से आप लोगों ने सुना है आप लोग सेलेक्ट करो। उसके बाद आप लोग को सेव एप्लीकेंट डेटा पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। आप लोगों का जो एप्लीकेशन प्रोसेस रहेगा वो यहाँ पे गाइस रन हो जाएगा। आपने यहाँ पर अप्लाई कर दिया है। अप्लाई करने के बाद अब पैसा कितने दिनों में आपके पास आएगा वो आप लोगों को समझना है। देखो जो मैंने जैसे मैंने यहाँ पर आप लोगों के सामने एप्लीकेशन का प्रोसेस दिखाया ना, सब आप लोगों को सेम ऐसे डिटेल्स को फिल करना है, कोई भी ऐसी डिटेल नहीं है जो आप लोग फिल ना कर पाओ। बस यही थोड़ा सा आप लोगों को पंद्रह से बीस तीस मिनट का टाइम निकाल के बैठना है एंड डिटेल्स को एकदम अच्छे से स्टेप बाय स्टेप फिल करना है। कोई बिजनेस करने जा रहे हो तो आप सभी लोगों को काम तो अपने बताना ही पड़ेगा कि आप लोग क्या काम कर रहे हो। आपने इतना काम किया, आपने सेव एप्लीकेंट डेटा पर क्लिक कर दिया, आपका एप्लीकेंट डेटा जो रहेगा वो सेव हो जाएगा। अब बाकी सब डिटेल्स यहाँ पे लिखी हुई जो आप लोगों ने लोन, आपने जो भी कैपिटल एक्सपेंडिचर दिया है, सब कुछ दिया है, अपना वर्किंग कैपिटल अपना दिया है। अब आपने बता दिया कि हाँ मेरा इतना एक्सपेंडिचर होगा, मेरा इतना वर्किंग कैपिटल चाहिए, ठीक है, मेरे को इतना वर्किंग कैपिटल चाहिए। आप लोगों ने सब डिटेल्स को यहाँ पे फिल कर दिया है। कैपिटल एक्सपेंडिचर का मतलब होता है जो बड़े अमाउंट में कैपिटल में एक्सपेंड एक्सपेंड होता है, जैसे कि कोई मशीन परचेज कर रहे हो आप, कुछ परचेज कर रहे हो, तो उसके लिए आप लोगों को कितना खर्चा होगा। वर्किंग कैपिटल मतलब कि जो लेबर रहेंगे उनकी उनको उनके लिए कितना खर्चा आएगा आप लोगों का। वर्किंग कैपिटल मतलब जो डेली वेजेस पे डेली पे खर्चा हो रहा है, कोई आप लोग रॉ मटेरियल मंगा रहे हो उसका जो खर्चा हो रहा है, तो वो सब आप लोग को बताना है। उसके बाद आप लोग को टोटल कितना होता है, ये कितने लोगों को एम्प्लॉयमेंट दोगे, रोजगार दोगे आप लोगों को, वो सब यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद एम्प्लॉयमेंट रोजगार सेलेक्ट करने के बाद डन पे क्लिक करना है। इससे ही सामने जो रहेगा आपका एप्लीकेशन सामने जाएगा, ये सब वेरीफाई किया जाएगा। आपके पास हो सकता है कॉल वगैरह भी आए, आप सब कुछ अगर एकदम परफेक्ट लगता है तो जो ये लोन रहेगा ना वो आपके बैंक में ही क्रेडिट कर दिया जाएगा डायरेक्टली आपके बैंक में। आप लोग अपने बैंक में जाना है, यहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन की रिसिप्ट मिलेगी आप लोग के फोन नंबर पर। जब आप लोग अप्लाई करोगे तो आपके फोन नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो सब आप लोग प्रोवाइड करोगे तो फोन नंबर एंटर करोगे, आपके फोन नंबर पर एक एप्लीकेंट का डेटा आ जाएगा, आप लोग ID password, user ID password आ जाएगा। आपने नियर बाई ब्रांच जो भी आपने ब्रांच फिल करी उसमें आके पता कर सकते हो कि आप लोग का लोन का पैसा आया कि नहीं आया। तो इस तरह से यहाँ पे आप लोग अप्लाई करना है, जो पैसा रहेगा ऑटोमेटिक आपके बैंक में क्रेडिट कर दिया जाएगा। और बाकी ये इतना हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं कि पैसा आपको मिल ही जाएगा, आपने अप्लाई कर लिया, अप्लाई करने के बाद सामने से वेरीफाई करने के बाद ही आपको पैसा दिया जाता है, आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को सब कुछ समझ में आया होगा। कहीं पर कोई डाउट लग रहा है, कुछ नहीं समझ में आ रहा, मैंने आप लोगों को एलिजिबिलिटी के बारे में, प्रोसेस के बारे में डिटेल्स फिल करनी, वो अप्लाई कैसे करना है, हर एक चीज़ बता दी, पैसा कैसे आएगा वो भी बता दिया। कहीं पर कोई डाउट लग रहा है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप सभी लोग को हर एक चीज़, मतलब ये जो एप्लीकेशन मैंने यहाँ पे कराया ना, इसका मैं अभी साइड में स्क्रीनशॉट लगा दूंगा। मैंने लोन के लिए अप्लाई किया था, वहाँ पे मेरे को पंद्रह लाख रुपए तक का लोन मिला था, स्क्रीनशॉट आप लोग देख लेना। बाकी यहाँ पर आप लोगों को लोन चाहिए तो लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को और डिटेल में अगर कुछ और जानना है बता देना, मैं जरूर बताऊंगा। बाकी अभी मैं यहाँ पर वीडियो को एंड कर रहा हूँ। आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।